Hello viewers, welcome to Naveen Global Fashion channel. Friends, आज की वीडियो उन गर्ल्स और लेडीज़ के लिए है जो थोड़ा हाइट में कम और थोड़ी हैवी साइड में है। अक्सर उनको ये टेंशन रहता है कि किस तरह की कुर्ती या सूट बनवाएं कि उनका लुक स्टाइलिश दिखे। तो इन सब डाउट्स को क्लियर करने के लिए आपको बिना स्किप किए वीडियो को कंप्लीट देखना पड़ेगा। इससे आपको अपनी ड्रेसिंग को स्टाइल करने के बारे में काफ़ी हेल्प मिलेगी। इसे आप अपने लुक को ग्रेसफुल और अट्रैक्टिव बना सकते हैं। तो वीडियो को ज़्यादा लंबा न करते हुए चलिए देखते हैं कि कौन-कौन से ऐसे टिप्स हैं। फर्स्ट वन है फ्रेंड्स फैब्रिक। सबसे पहले अगर हम किसी ड्रेस को परचेज करते हैं या कोई फैब्रिक लेकर सूट स्टिच करवाते हैं तो सबसे पहले हम फैब्रिक को सिलेक्ट करते हैं। तो फैब्रिक आप ऐसा सेलेक्ट करें जिससे आपको फ्लॉपी लुक न मिले बल्कि आपका लुक स्लिम और लॉन्ग क्रिएट हो। तो आप कॉटन के बजाय आप georgette, chiffon, silk fabric use कर सकते हैं। प्योर कॉटन थोड़ा उभरा उभरा लुक देता है जिससे आपका फिगर थोड़ा मोटाई की तरफ जाता है। तो इसकी बजाय आप सॉफ्ट फैब्रिक यूज कर सकते हैं और थोड़ी लॉन्ग वियर ड्रेसेज ही पहने। और हाँ फ्रेंड्स, ब्रोकेड फैब्रिक को अवॉइड करें, इसकी बजाय आप सॉफ्ट सिल्क में ड्रेस पेयर कर सकती हैं। सेकंड वन है हमारा ओवरऑल वन कलर। अगर आप अपनी कोई भी ड्रेस बनवाने की सोच रहे हैं या आप मार्केट से बाय करने की सोच रहे हैं तो आप ओवरऑल सेम कलर में ही ड्रेस बनवाएं और स्लीव्स में आप फुल स्लीव्स या आप एल्बो स्लीव्स रखें। ओवरऑल का मतलब है फ्रेंड्स कि अगर आपकी कंप्लीट ड्रेस है वो सिंगल कलर में है, कलर कॉन्ट्रास्ट के बजाय आप ओवरऑल सिंगल और सेम कलर ही पहनें। जैसे कि कुर्ती अगर ब्लैक है तो आप ब्लैक कलर में ही दुपट्टा या बॉटम कैरी करें तो और बॉटम में आप प्लाजो, शरारा, स्कर्ट जो आपको कंफर्टेबल लगे उसी पैटर्न में आप अपने आउटफिट्स को रेडी कर सकते हैं। अगर आप इस तरह की ड्रेसेस वियर करते हैं तो आपको स्लिम और स्मार्ट लुक मिलता है और इससे आपको लॉन्ग हाइट का भी इल्यूजन मिलता है। तो फ्रेंड्स, थर्ड वन हमारा है स्मॉल प्रिंट। अगर आप थोड़ी सी हैवी साइड में हैं और आपको फैब्रिक सेलेक्ट करते समय या कुर्ती लेते समय प्रिंट का भी ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि आप बड़े-बड़े प्रिंट अगर लेते हैं तो उसको अवॉइड करें। इसके बदले आप छोटे-छोटे प्रिंट्स या एम्ब्रॉयडरी के डिज़ाइन वाला फैब्रिक है उस, उसी में आप कुर्ती ले सकती हैं। अगर आपकी ड्रेस पर बड़ा-बड़ा प्रिंट है इससे आपको ब्रॉड लुक मिलता है और साथ ही आप थोड़े मोटे लगते हैं, इसलिए फ्रेंड्स बड़े प्रिंट को अवॉइड करें और स्मॉल प्रिंट आप चूज कर सकती हैं। फोर्थ वन है लेंथ। अगर आप कोई भी ड्रेस परचेज करते हैं तो सबसे पहले आप अपनी ड्रेस की लेंथ को देखें। जैसे फ्लोर लेंथ है उसको आप अवॉइड करें। जैसे अनारकली या लॉन्ग कुर्ती है वो फ्लोर लेंथ में लेने के बजाय थोड़ी ऊंचाई वाली ड्रेस ही आप सिलेक्ट करें, जिससे कि अगर आप प्लाजो या चूड़ीदार वियर करते हैं तो आपकी जो बॉटम है वो चार से पाँच इंच शो होनी चाहिए। इससे आपको लॉन्ग होने का इल्यूजन मिलेगा और आपको स्टाइलिश लुक भी मिलेगा।
फ्रेंड्स, इससे ऐसे लगता है जैसे आपकी हाइट लंबी है। तो आप जो भी बॉटम अपनी कुर्ती के साथ पेयर करें वो सेम कलर में ही रखें। अगर आप कलर कंट्रास्ट पहनते हैं तो बिल्कुल डिफरेंट कलर से कलर कंट्रास्ट करने के बजाय आप मिलता जुलता कलर ही कंट्रास्ट करें। इससे आपकी ड्रेस आपको ग्रेसफुल और स्टाइलिश लुक देगी। उसके बाद फिफ्थ वन है वर्टिकल लाइन। अगर आपकी हाइट कम है और आपको लंबाई क्रिएट करनी है तो आप हमेशा ध्यान दें कि वर्टिकल लाइन की कुर्ती या सूट सेलेक्ट करें। वर्टिकल मीन्स अपर से नीचे की तरफ लाइन जाती है और हॉरिजॉन्टल लाइन मीन्स टेढ़ी लाइन वाली ड्रेस कोई भी हो वो हॉरिजॉन्टल लाइन में होती हैं। तो उस तरह की ड्रेस आप अवॉइड करें और वर्टिकल ऊपर से नीचे की तरफ लाइन वाली ड्रेस को आप सेलेक्ट करें। इससे आपको लंबाई का इल्यूजन मिलता है और हॉरिजॉन्टल लाइन से आपकी लंबाई को कट होने का इल्यूजन मिलता है तो और आपको शॉर्ट दिखाती है। इसलिए आप वर्टिकल लाइन की कुर्ती ही सिलेक्ट करें। इसके लिए ज़रूरी नहीं कि आपकी ड्रेस पर लाइन ही बनी हो, वर्टिकल पैटर्न में कोई डिज़ाइन हो सकता है, जैसे लंबाई में कोई एम्ब्रॉयडरी हो सकती है, कोई प्रिंट हो सकता है या फिर लंबाई में बटन्स लगे हुए हों। इस तरह की कुर्ती भी आप वियर कर सकती हैं। इससे आपको लॉन्ग होने का इल्यूजन मिलेगा। सिक्स्थ वन है लॉन्ग जैकेट। अगर आपको लंबा दिखना है तो आप अपनी ड्रेस के साथ लॉन्ग जैकेट पेयर कर सकती हैं, क्योंकि लॉन्ग जैकेट से आपकी लुक को लंबाई का इल्यूजन मिलेगा। इससे आपकी हाइट देखने में थोड़ी लंबी लगेगी। लॉन्ग जैकेट आप अपनी ड्रेस के कंट्रास्ट में भी ले सकती हैं। ड्रेस अगर प्लेन है तो आप प्रिंटेड जैकेट पेयर करें और अगर आपकी ओवरऑल ड्रेस प्रिंटेड है तो आप प्लेन जैकेट वियर करें। आप जींस टॉप के साथ भी लॉन्ग जैकेट वियर कर सकती हैं। जैकेट के साथ ज़रूरी नहीं फ्रेंड्स कि आपकी कुर्ती की लंबाई फुल हो। अगर आपके पास शॉर्ट कुर्ती है तो आप उसके साथ भी लॉन्ग जैकेट पेयर कर सकती हैं। इससे आपका जो लुक है वो काफ़ी स्मार्ट लगेगा और इस तरह की ड्रेस आप कॉलेज, ऑफिस या फिर पार्टी वगैरह में भी पहन के जा सकती हैं। ओवरऑल आपको ग्रेसफुल लुक मिलेगा। उसके बाद है बॉर्डर वाली कुर्ती। अगर आपकी हाइट कम है और आप कोई कुर्ती या सूट परचेज करना चाहते हैं तो सबसे पहले आप कुर्ती के बॉर्डर पर ध्यान दें। आपकी अनारकली कुर्ती है या सलवार सूट है या प्लाजो के साथ है, कोई भी ड्रेस है जिस पर चौड़ा बॉर्डर या एम्ब्रॉयडरी है तो इस तरह की ड्रेस को अवॉइड करें। इससे आपकी लंबाई को कट होने का इल्यूजन मिलता है, जिससे आपका ओवरऑल जो लुक है वो बहुत ही ख़राब लगता है। इसके लिए आप पतले बॉर्डर व पतली एम्ब्रॉयडरी हो ऐसी ड्रेस को सिलेक्ट करें। जैसे अगर आपकी अनारकली पर नीचे पतला बॉर्डर है या आपके सूट पर पतली लेस है, उस तरह की ड्रेस आप वियर कर सकती हैं बजाय के चौड़ी लेस वाली कुर्ती के। आजकल कुर्ती की वेस्ट पर बेल्ट लगाने का काफ़ी ट्रेंड है तो आप उसे भी अवॉइड कर सकते हैं।
और फ्रेंड्स, कई बार कुर्ती में लोअर पार्ट और अपर पार्ट अलग अलग कलर में होता है, मींस कंट्रास्ट कलर में होता है, तो आप इस तरह की ड्रेस को भी अवॉइड कर सकते हैं। कंट्रास्ट में आप दुपट्टा ले सकते हैं और दुपट्टे को अगर आप लंबाई की तरफ लेते हैं, यानी कि आप वन शोल्डर दुपट्टा लेते हैं, तो इससे आपका ओवरऑल जो लुक है बहुत ही स्टाइलिश लगता है। अगेन स्लीव्स को आप लॉन्ग रखें, चूड़ीदार स्लीव्स भी बनवा सकती हैं या फिर आप एल्बो स्लीव्स बनवाएं। हाफ स्लीव्स होती है फ्रेंड्स, उसे आप अवॉइड करें। इसके अलावा आपका जो नेक डिजाइन है वो वी शेप में रख सकती हैं बजाय के राउंड शेप के। और जो हेयर स्टाइल में आप अपर बन बना सकती हैं, इससे आपकी हाइट कुछ इंचेस ज़्यादा दिखाई देती है। करली हेयर स्टाइल को अवॉइड करें और स्ट्रेट हेयर आपके लुक को इन्हेंस करने में काफ़ी हेल्प करते हैं। और फ्रेंड्स, अगर फुटवेयर की बात करें तो जो आगे से राउंड शेप फुटवेयर होते हैं उनकी बजाय आप वी शेप फुटवेयर हैं उनको पहने, इससे आपको ग्रेसफुल और स्टाइलिश लुक मिलेगा। तो अगर आप इन छोटी-छोटी बातों को ध्यान में रखकर ड्रेस वियर करते हैं तो आपको काफ़ी स्मार्ट लुक मिलेगा और आपकी जो सिंपल और सस्ती ड्रेस भी आपको रिच लुक देने में काफ़ी हेल्प करेगी। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको आज की वीडियो और कौन सी टिप्स आपको सबसे ज़्यादा पसंद आई, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा और अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पर आए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। फ्रेंड्स, साथ ही साथ आप बेल आइकन को भी प्रेस करें जिससे कि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। इसके अलावा आप मेरे चैनल पर भी विजिट कर सकते हैं जिसमें आपको सूट्स के रिगार्डिंग काफ़ी वीडियोस और playlist देखने को मिलेगी। वहाँ पर मैंने प्लेन सूट से रिलेटेड, प्रिंटेड सूट से रिलेटेड और पार्टी वियर, सिंपल सूट जैसी आपको अनेक playlist देखने को मिलेगी। वहाँ से आप डिफरेंट डिफरेंट आइडियाज़ ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो को आप अपने फ्रेंड सर्कल और फैमिली मेम्बर में भी शेयर कर सकते हैं ताकि वो भी इस तरह की वीडियो से आइडिया ले सके। तो फ्रेंड्स, वीडियो को एंड तक देखिएगा। Thank you.